ऊछ फिर नुट प्र associated आपके साथ में हूं ललित प्रज्यापती नमस्कार बहूत स्वागत है आपका अपना एंपी केस बुलिटन में मैं हूं आपके साथ रितु ग्यानवानी बुलिटन के शुरबात करेंगे हैं हर्ताल के खबर के साथ हर्ताल से हाहक कार मचा हुआ है पूरे ही मध्य प्रदेश में पैट्रोल डीजल की यह लट भी होने लगी है पैट्रोल पंपो पर लगी लंबी-लंबी खतारी हमें नजर आ रही हैं इतना ही नहीं ना सर्फ पैट्रोल के ड्राइवर्स के हर्दाल के बाद किस तरह की स्थितियां वो तस्वीरों में आप देख रहे हैं पैट्रोल की सप्लाई, सब्जी की सप्लाई, सारी चीज़े बाधित और इसके चलते आम लोगों की दिक्कतें आपढ़ने लगी है पैट्रोल पंप पर लंबी-लंबी कता रहें, तो कहीं पर सन्नाटा, चुकि सन्नाटा इस वज़े से बोड लगा दिये गए हैं, पैट्रोल खत्म हो चुका है और कहीं न कहीं आने वाले दिनों में अगर ऐसी ही स्थिती बनी रही, हर दाल जारी रही, तो शायद हर जगा ऐसी स्थिती देखने को मिलेगी और कहीं न कहीं, रोजमरा के जो चीज़ें हैं, वो भी लोगों को नहीं मिल पाईए, प्रभावत सीधे तोर पर आम जन होगा, यात्रियों को अलग परिशानी होगी और इस सारी दिक्कत की वज़ा है, हिट एंड रन को लेकर जो नया कानून बना है, उसका ड्राइवर्स विरोध कर रहे हैं हरताल दूसरे दिन भी जारी है, अलग अलग जगों की तस्वीरें हरताल से कितना हाकार मचा है, इन तस्वीरों को देखकर समझा जा सकता है पहली तस्वीर जवलपूर की आपको दिखा रहे हैं भीर भड़ा का बस के आगे लोग खड़े हैं दूसरी तस्वीर रतलाम की यहां पर भी बड़ी संख्या में ड्राइवर एक खटा हुए हैं मनसौर में भी तस्वीर ऐसी भूपाल में भी बड़ी संख्या में ड्राइवर एक खटा हुए और साथी साथ पेट्रोल बंपर पहुंच रहे हैं कि किस तरह से लोग यहां पर कतारों में लगे नज़र आ रहे हैं उन्हें भी लग रहा है कि शायद आने वाले दुनों में परिशानी होगी इसलिए पेट्रोल बंपर पहुंच रहे हैं जूतों की माला पहनाई गई है, आटो के टायर पंक्चर किये जा रहे हैं, बीच सड़क पर यात्रियों को उतारा जा रहा है, सबसे पहले न्यूज 18 मध्य प्रदेश चतीजगर पर यह आप तस्वीरे देख रहे हैं, तो यह तस्वीरे हाथाल से हाकार के स्थितियां और अ अगर शायद इस पर संग्यान नहीं लिया है, तो यह तरह से यह जो प्रदेशन है, उग्रो होता जा रहा है, अगर शायद इस पर संग्यान नहीं लिया, तो यह बहुत बड़ा हो सकता है, कहीज सारी परिशानिया परिदा कर सकता है, और ऐसी सती भी कई बार बन जाती है, कि शायद शुरवात में एस तदि को नी अंतरण में नहीं किया जाता, यहां पर रोका नहीं जाता, तो वो चीज़ें करेंब्हाफ भी हो जाती है, आजिए में आजुट करने हैं को अप्राइब जो कानून लागू है वह हमारे ओर मिलें को अगर यह कानून लागू हो हम सबसे हाथ जोड़ के निविदन कर रहे हैं कि सवरों संबान के साथ में हमारे को सयोग करें हमारे साथ मेरे और हमारे को कॉपरेट करें पर इससे ज्यादा कोई हमारा कहना नहीं है इसमें जूते चपल का हार भी पहना रहे है आप लोग नहीं यह इसमें पहना रहे है कि ज प्रताल के चलते हैं भूपाल के लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है पेट्रोल पर गाड़ियों की लंबी-लंबी खतारें लगी हुई है और पेट्रोल की रिमान बढ़ चुकी है उतना पेट्रोल नहीं मिल पारा है जतना लोगों को चाहिए और आने वाले समय में पैट्रोल डीजल की किल्लत और जड़ा हो सकती है हर्तायल का असर साफ तور से हर कहीं दिख रहाए चाहे वो फल की बात करें दूद की बात करें सब्जियों की बात करें राशन की बाद करें इन सब पर ये असर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इन लोगों को आशंका है कि ट्रांस्पोर्टेशन जिस तरह से बंद है पेट्रोल डीजल के अगर टैंकर्स नहीं पहुंच पाएंगे तो इन लोगों को पेट्रोल नहीं मिलेगा और इनका सीज़े तोर पर जो कामकाज है वो प्रभावित होने लगेगा तो अब लोग भी यहां पर पर परिशान हो रहे हैं क्योंकि जो ड्राइवर्स हैं उनकी हरताल लगातार जारी है आप लोगों को परिशानी हो रही है भी अब बहुत परिशानी हो रही है मोदी जी को अपना फेस्टना बदलना चीए कितनी दिर से आप लोग खड़े हैं लाइन में हम लोग को आदा गंटा हो गए पड़ी मुश्किल से मिल पा रहे हैं अच्छा क्या लगता है कि इस तरह के हालात बने रहे तो पैट्रोलीजल की दिक्कत हो जाएगी दिक्कत हो जाएगी बिल्कुल दो दो बंटे कि इनि सब चीजों पर निरभर करती है और अगर वो प्रभावश्य तो पहले तो पैट्रोल जो दाम है सबजिओ के फलों के वो भी बढ़ने का एक कहीना का जो एक खत्रा है वो बना हुआ है जिससे लोग महगाई से भी कहीना के प्रभावेत हो सकते हैं और जो पैट्रोल डीजल भरने वाले जो करम जा रही है उनसे मैं जानने के कोशिश करूँगा पैट्रोल अभी आपके पास है परियात मात्रा में भी है अभी तर्फाल में है तो टैंकर वगेरा पहुचे हैं समय पे कल अब टैंकर आ रहे हैं अभी इस टैंकर निगल चुका है तो परियात में माल चल लाए दीरे दीरे जी अगर यह लंबी चल गए हरताल दिक्कत हो जाएगी जप्तों दिक्कत आया जोड़ा उपर से उत्ता ज़्यादा भी नहीं आ रहा है जितने आप डिमांड करें उतना माल नहीं आ रहा है और यही परिशानी का कारण है अगर यह हरताल लंबी चलती है तो पेट्रोल डीजल की जो सप्लाई उस पर भी सीज़त और पर असर देखने को मिले का और यही वज़ा है कि यह जो लंब को परिशाने का सामना करना पड़ रहा है यहां भी पैट्रोल जिलरे क अब धीरे के लग होने लेक है दो पर रंवेतले को इतने वीड़िना के लिए म। और अकलाम में भी हिट औरन कानून का विरोजारी है पेट्रोल डीजल की किलत बढ़ती जा रही है और इसी पर लोग पैट्रोल पंपों पर भीड भी लगा रहे हैं सफा की वज़े से इस दौरान विवाद भी सामडे आ रहे हैं हाला कि अफ़ा है ये बात जो है अधिकारी क कह रहे हैं कि अधिक अधाल और कहीं ने कहीं इस्थिती पैदा होती है पर पैट्रोल पंप भारी इस अच्छा में लूप पहुंच रहे हैं और रिफ्यूल करवारे हैं कि रतलाम में भी कम बेश यही हाला थे आप देख सकते हैं पैट्रोल पंप जो है वहां पर लंबी-लंबी कहतार सुबस नजर आ रही है और यहां पर छोटे-मोटे विवाद भी नजर आ रहे हैं लाइन में लगने के लिए दो-दो घंटे तक के लाइन में लगकर लोग प रहा है रतलाम में और मैं आपको इधर बीड का नजारा दिखाता हूं जैसे कि लंबी वेटिंग यहां पर चल रही है और दो-दो-तीन-तीन घंटे तक के लोगों को अपनी बारी का इंतजार करना पड़ रहा है और यह देखी जैसे मेला लगा हुआ और यहां फ्री में प परहाट है खलबली है कि कहीं स्टॉक खत्म न हो जाए तो आपको देखे कि होर्न बजा बजा कर यहां पर जो है कहीं नाराजदी भी है घंटों इनको इंतजार करना पड़ रहा है तो हीटन रन यह जो नया कानून आया उसका यह इंपेक्ट रतलाम शहर में भी देखने को मिल रहा है रीजेन न्यूजेटीन रतलाम इधर मंदुसौर में ड्राइवर्स की हर्ताल के चलते क्रशी उपज मंडी में सन्नाठा पसरा हुआ है और गारी नहीं चलने के कारण किसान उपज लेकर नहीं आ पाए हैं हर्ताल का असर पेट्रोल पंप पर भी देखा गया है यह तस्वीर आपके सामने है पैट्रोल पंप बंध है चुकि पैट्रोल डीजल अब बचा नहीं है कई पंपू पर तो खोल कर भी क्या किया जाएगा तो वही है चस्पा कर दिये गए नोटिस तस्वीरें आपके सामने केंदर सरकार द्वारा विकल एक्ट में प्रावधान के चलते ड्रावर लोग हर्ताल पर चले गए हैं और उस हर्ताल का आसर से भी जगह देखनों को मिल रहा है जहां बाजार में कमर्शल वाहन नहीं चल पा रहे हैं वहीं उसके कारण करशी उपज मंडी में भी इसका प् मुझूद है सर्नाटा पस्रा है पुरी मंडी में आप फ्रीव खड़े हैं जबकि यहां पर रच रहता इतना है यह साधन की ब्रेक लग गया हर्ताल लगा मसालों ने मोटर वालों ने चोटे वाहन वालों ने भी हर्ताल के जगे माल तो आता तो वहानों से ही है मंडी में कि दो है में बेल गारे चलती तो वह अलगती अभी तो आनों से माल रहता वहान सब प्र जगे बने बिल्कुल लोड तोड़ मंडी सुंसान लग रहा है पूरी मंडी सुंसान टाइप है तो दिन पहले अच्छा माल आ रहा था है दो दिन अट्ताल की कारण से माल ना के बरा प्याज आ रहे थे दो से डेज़ार सोयबी नारी ती कुल मिला के जीन से हर्ताल कराण आवक नहीं के बराबर हो गई कभी जो मंडी में रोनक थी वह एक तरह से खतम हो चुकी है अभी मंडी में रोनक खतम है और व्यापारी यहां पर इंतजार कर रहे हैं किसानों का और करश नहीं है व्यापारी फ्री बेटे हैं हैं माल फ्री बेटे हैं और पुरी तरह से मंडी का कारोबार ठप पड़ा हुआ है नरेंद्र धनोतिया न्यूजेटिन मंसौर हर्दा की दस्वीरे भी आपको दिखाते हैं यहां पर भी ड्राइवर्स की हर्थाल की वज़े से कहीं न कहीं परिशानियों का सामना लोगों को करना पड़ रहा है और कई पैट्रोल पंपू पर पैट्रोल खत्म हो चुका है बाकाइदा बोर्ड लगा दिये गए है कि पैट्रोल खत्म हो चुका है हर्थाल के चलते पैट्रोल की सप्लाइब पर सबसे बड़ा असर और पैट्रोल की सप्लाइब पर अगर सरपड़ेगा तो सीधा आपके जीवन को प्रभाविए और अब धीरे धीरे इससे लेकर रियक्शन भी आने लगे है हर्थाल को लेकर परिवन मंत्री ने बड़ा बयान दिया है राओ उदय प्रताप करें तो सीएम के साथ हर्थाल को लेकर बातचीत हुई है उन्होंने कहा कि ड्राइवर्स को चंता करने की जरूरत नहीं है बातचीत का रास्ता हमेशा खुला है हर्थाल करना ठीक नहीं है बातचीत का रास्ता खुला हुआ है और साथी साथ सीएम साब से भी बातचीत हुई है मंत्री ये भी गिना रहे कि लोगों को परिशानी हो रही है सरकार की निजर लगातार बनी हुई है ड्राइवर्स की हरताल के चलते अब आम लोगों की परिशानिया थोड़ी सी बढ़ गई है लेकिन सरकार की प्रसाशन की कोशिश है कि सारी विवस्ता है सोचारो रूप से चल सके मद्ग्रेश के परिवहन मंत्री राव उधेप्ताप सिंग इस वक्त हमारे साथ मौझूद है सर कुछ बाचीत और क्या अपील ड्राइवर से प्रसाशन सरकार ने अब तक की है और इस समस्या का हल निकालने की दिशा में कोई कदम इस सरकार पूरी संजीदगी से पूरी विवस्तापन नजर रखे है मानी मुकमेदर जी स्वेम इस बात की चिंता कर रहे है कल शाम को मैं भी उनके साथ बात करी हम लोगों ने और मैं तो आपके माद्यम से अन्रोद करना चाहता हूँ कि द्राइबर्स को चिंता करने की जरुवत नहीं है इस देश में हमारी नियाए पाली का बहुत सक्षम है तो कानून का बनना अपराद जिए करना नहीं है दुर्गटना अगर दुर्भागे से दुर्गटना होती है तो आप फस इंफार्मर बनिये आप अगर किसी तरह की कोई समस्या है आज हिट इंड रन में दस बरस का कारवास है ये जुर्वाना है अगर दुर्भागे से को दुर्गटना होती है आप सूचना देते हैं तो आप उसके दोसी हैं नहीं क्योंकि सड़क के उपर चलने में कभी भी दुरगटना का अंदेशा हर व्यक्ति के साथ बना रहता है बादचीत का रास्ता हमेशा खुला रहता है चका जाम करना、 लोगों के रोल मररा के जीवन को परवावित करना लोग उस्पिटल्स ना पहुँच पाएं पेशेंट्स उस्पिटल्स ना पहुँच पाएं ये बड़ी चिंता का विशा सरकार का भी है और नागरिक के नाते जन प्रतिनी नाते मेरा भी है मैं यही उनसे रोद करूँगा कि इस चीज़ों को वापिस लेना चाहिए और बाचीत का रास्ता हमेशा खोला रहता है उससे बहतर पढ़नाम पहले भी आये हैं मुझे लगता है इस बार इसी कुछ सम्भावना खतम ने हुई जन मानस को बड़े भरोसे के साथ उन्होंने भातियंता पार्टी की सरकार बनाई है मानी प्रताहन मंतरी जी के नेतरों तो मोहन यादो जी पूरी सम्मेदन सीलता के साथ पूरे प्रदेश में नजर रखे हुए हैं और आम जन की चीज़ें उपलब्द रहें आसानी से प्रताप सिंग हमारे साथ थे और उनने कहा कि सारी विवस्ता है सुचारू रूप से चलती रहेंगी और लगातार प्रसाशन साशन बाचीत कर रहा है और हल जल्द ही समस्या का निकाल लिया जाएगा वीडियो जनलिस मनी सिंगर के साथ न्यूज 18 के लिए भोपाल से वास दू चौरे और चलिए